नमस्कार, मैं हूं आपके संग नित्यम मंत्र तंत्र यंत्र वास्तु के विशेष कार्यक्रम के साथ। मां दुर्गा के आठवें स्वरूप मां महागौरी की सबसे आसान पूजा विधि हम आपको एक दिन पहले बता रहे हैं ताकि पूजा में आपसे कोई गलती ना हो। इसके साथ साथ हम आपको बताएंगे कि इस दिन कन्याओं का पूजन करने का क्या है विधान। अगर आपके ज़िंदगी में ज़रूरत के समय धन नहीं रहता है तो इस दिन क्या खास उपाय करना है आपको, और इसके साथ साथ आप कैसे अपने शुक्र को मजबूत करके अपने ज़िंदगी में ऐशो आराम की प्राप्ति कर सकते हैं। लेकिन उसके पहले हम जानते हैं कौन है महागौरी और क्या है इसका खास महत्व। Navratri के आठवें दिन माँ गौरी की पूजा की जाती है। भगवान शिव की प्राप्ति के लिए इन्होंने कठोर पूजा की थी, जिससे इनका शरीर काला पड़ गया था। जब भगवान शिव ने इनको दर्शन दिया तब उनकी कृपा से इनका शरीर अत्यंत गौर हो गया और इसलिए इसको महागौरी के नाम से जाना जाता है। माना जाता है कि माता सीता ने श्री राम की प्राप्ति के लिए इन्हीं की पूजा की थी। माँ गौरी श्वेत वर्ण की है और श्वेत रंग में इसका ध्यान करना अत्यंत लाभकारी होता है। अब हम आपको बताते हैं कि माँ महागौरी का क्या है खास महामंत्र, लेकिन उसके पहले हम जानते हैं आज का खास महा उपाय। अगर आपके ज़िंदगी में ज़रूरत के समय धन नहीं रहता है तो ये उपाय करके आप इन समस्याओं से निजात पा कर पा सकते हैं। तो करना क्या है, माँ गौरी को दूध की कटोरी में रखकर चांदी का सिक्का अर्पित करें। इसके बाद माँ गौरी से धन के बने रहने की प्रार्थना करें। सिक्के को धो करके अपने पास सदा रखें, आपकी समस्याएं खत्म हो जाएगी। अब हम बात करते हैं क्या है महागौरी का खास मंत्र। देखिए, पूजा की शुरुआत महागौरी की देवी स्तुति से की जाती है। या देवी सर्वभूतेषु माँ महागौरी रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। इसके बाद माँ का जो खास बीज मंत्र है श्रीं ह्रीं क्लीं वरदाय नमः, ओम देवी महागौर्य नमः। इसका भी आपको कम से कम एक से आठ बार जप करना है। इसके साथ साथ माँ का जो महामंत्र है ओम ह्रीं श्रीं महागौरी दुर्गाय नमः, इसका भी आप यथाशक्ति जप करें, निश्चित रूप से आपका पूजा संपूर्ण होगा। अब हम बात करते हैं कि आज का क्या है खास दूसरा महा उपाय। अगर परिवार के सभी सदस्य के कल्याण के लिए आप देवी से प्रार्थना करना चाहते हैं ताकि सभी परिवार के सदस्य के ज़िंदगी में सुख और ऐश्वर्य हो, तो इसके लिए आपको क्या करना है, देवी के सामने घी का दीपक जलाएं।
इसके बाद जो मंत्र मैं आपको बता रहा हूं, इस मंत्र का कम से कम आपको एक सौ आठ बार जप करना है और यथाशक्ति भी आप जप कर सकते हैं। मंत्र है सर्वमंगल मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमस्तुते। इस मंत्र का कम से कम आपको एक सौ आठ बार जप करनी है। इसके बाद देवी से परिवार के सभी सदस्यों के लिए सुख और ऐश्वर्य की प्रार्थना करें, आपकी इच्छा संपूर्ण जरूर होगी। अब हम बात करते हैं कि महागौरी की क्या है खास पूजा विधि। देखिए, सबसे पहले कलश और उसमें उपस्थित देवी देवता की पूजा करें। पीले वस्त्र धारण करके पूजा आरंभ करें और मां के समक्ष दीपक जलाएं और उनका ध्यान करें। पूजा में मां को श्वेत या पीले फूल अर्पित करें। इसके बाद जो मंत्र मैंने आपको बताए हैं, इस मंत्र का कम से कम आपको एक सौ आठ बार जप करना है। अब हम बात करते हैं कि अगर पूजा मध्यरात्रि में की जाए तो इसका परिणाम अत्यंत शुभकारी होता है। तो ये कोशिश करें कि अगर आप दिन में पूजा कर लिए हैं तो अच्छी बात है, तो रात के समय पूजा करना बहुत लाभकारी आपके लिए होगा। अब हम बात करते हैं कि माँ के इस दिन कैसे आप कन्या पूजन कर सकते हैं, क्या है कन्या पूजन का महत्व और नियम। Navratri केवल व्रत और उपवास का पर्व नहीं है, यह नारी शक्ति के और कन्याओं के सम्मान का भी पर्व है। Navratri में हर दिन कन्याओं की पूजा का परंपरा है, पर अष्टमी और नवमी को अवश्य ही कन्या पूजन करनी चाहिए। दो वर्ष से लेकर ग्यारह वर्ष तक की कन्या का पूजन का विधान किया गया है। अलग अलग उम्र की कन्या देवी के अलग रूप अलग अलग रूप को बताती है, तो निश्चित रूप से आपको इस दिन कन्या पूजन करना ही करना चाहिए। हम बताते हैं आपको कि महागौरी को क्या आप खास भोग लगाएं इस खास दिन में। देखिए, महागौरी श्वेत वर्ण की है, इसलिए इन्हें सफ़ेद रंग बहुत प्रिय है। इन्हें सफ़ेद रंग के फूल अर्पण करना चाहिए। इनकी पूजा पीले रंग के कपड़े पहनकर करनी चाहिए। अगर आप महिला है, पुरुष चाहे तो सफ़ेद रंग के कपड़े पहनकर भी पूजा कर सकते हैं। प्रसाद में माँ को नारियल और हलवे का भोग अवश्य लगाना चाहिए। अब हम चर्चा करते हैं कि देवी महागौरी का व्रत करने से क्या आपको लाभ मिलता है। महागौरी का पूजन करने से विवाह में आ रही बाधाएं दूर हो जाती है। अगर आप भवन निर्माण करवा रहे हैं, उसमें अड़चने आ रही है, तो ये भी समस्याएं आपकी दूर हो सकती है। नौकरी से संबंधित बाधाएं भी दूर हो जाएगी। जो महिलाएं महागौरी का पूजन करती है उनके सुहाग की रक्षा देवी स्वयं करती है। ज्योतिष में इनका संबंध शुक्र ग्रह के नामक से है, तो अगर आपके ज़िंदगी में शुक्र ग्रह से संबंधित कोई भी समस्या है तो देवी की पूजा करने से ये समस्याएं दूर हो जाएगी और आपके ज़िंदगी में ऐशो आराम और लग्जरी की भी प्राप्ति होगी। अब हम चर्चा करते हैं कि इस दिन क्या खास उपाय करके आप अपने शुक्र को स्ट्रांग कर सकते हैं।
देखिए, माँ की उपासना सफ़ेद वस्त्र धारण करके करें। माँ को सफ़ेद फूल और सफ़ेद मिठाई अर्पित करें। साथ में माँ को इत्र भी अर्पित करें। सबसे पहले माँ के मंत्र का जाप करें। मंत्र है ओम देवी महागौर्ये नमः। इस मंत्र का आपको एक सौ आठ बार जप करना है। फिर शुक्र के जो मूल मंत्र है ओम शुम शुक्राय नमः, इसका भी आपको एक सौ आठ बार जप करना है। माँ को अर्पित किया हुआ इत्र अपने पास रख लें और इसका प्रयोग करते रहें। निश्चित रूप से आपकी ज़िंदगी में अगर शुक्र ग्रह से संबंधित कोई भी समस्याएं हैं, निश्चित रूप से इसका समाधान आपको मिलेगा। आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो कृपया इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें, ताकि वो भी महागौरी का पूजा करके उनके ज़िंदगी में अगर सुख से संबंधित कोई समस्याएं हैं या उनके जीवन में जब पैसा की ज़रूरत होती है नहीं रहती है, तो इन समस्याओं का वो समाधान पा सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही। हम अपने विद्वान दर्शकों को नमस्कार करते हैं। धन्यवाद।